नमस्ते, आज का हमारा टॉपिक है principle of laser that means laser का सिद्धांत। तो देखिए, हम लोगों ने पहले पढ़ा हुआ है कि साम्यावस्था की जो कंडीशन होती है, उसमें हमारा क्या होता है आर एन एम जो इक्वल होगा आर एम एन के। दैट मीन्स कि rate of transition by emission जो होगा वो इक्वल होगा rate of transition by absorption के इक्वल। दैट मीन्स उत्सर्जन के लिए जो आपकी दर होगी उतनी ही आपकी दर होगी अवशोषण के लिए। लेकिन जब नॉन इक्विलिब्रियम वाली कंडीशन होगी उसमें हमारे ये रेशियो हमारा इस तरीके से लिख सकते हैं, आप लोगों ने जैसे पहले देखा होगा N M plus B N M U nu upon U B M N U nu N N upon N M के इक्वल। लेकिन हम लोगों ने भी पहले LASER एक्शन पढ़ा था कि जो प्रायिकता हमारी बी एम एन होगा वो इक्वल होता है बी एन एम के। दैट मीन्स स्टिमुलेटेड एब्जॉर्प्शन की जो प्रायिकता होगी स्टिमुलेटेड एमिशन की प्रायिकता के बराबर होती है। इस वजह से हमारा बी एम एन हमारा बी एन एम के इक्वल आता है। तो इससे हमारा ये फॉर्मूला होगा रेशियो का, वो बन जाएगा one plus A N M upon B M N U nu N N upon N M की इक्वल। तो देखिए हम लोगों को LASER में क्या चाहिए सबसे ज़्यादा कि जो भी आपका एमिशन हो रहा है उत्सर्जन हो वो उद्दीप्त उत्सर्जन, तभी तो आपकी जो बीम्स होगी सारी की सारी वो कोहेरेंट होगी, राइट। इसलिए हम लोग बोल, बोल सकते हैं कि probability of stimulated emission must be larger than the probability of spontaneous emission. देखिए उद्दीप्त उत्सर्जन की जो प्रायिकता है हमारी वो स्वतः उत्सर्जन की प्रायिकता से ज़्यादा होनी चाहिए, क्योंकि हम लोगों को LASER में क्या चाहिए, हम लोगों को कला संबद्ध बीम चाहिए, दैट मीन्स कोहेरेंट बीम चाहिए, वो हमें स्टिमुलेटेड एमिशन के अंदर मिलती है, ना कि स्पॉन्टेनियस एमिशन के अंदर। इसलिए हमारा हो जाएगा ए एन एम जो होगा वो बहुत ही कम होना चाहिए B N M U nu से। ये हमारी प्रायिकता होती है स्टिमुलेटेड एमिशन की, वो बहुत ज़्यादा होनी चाहिए स्पॉन्टेनियस एमिशन की प्रायिकता से। दूसरी चीज़ हम लोगों का क्या होना चाहिए कि एमिशन रेट जो है हमारी उत्सर्जन की दर वो अवशोषण की दर से ज़्यादा होनी चाहिए, तभी हम लोगों को जो की जो बीम होगी वो ज़्यादा इंटेंस होगी, राइट। इसलिए हम लोग बोल सकते हैं आर एन एन जो होगा वो हमारा बहुत ज़्यादा होना चाहिए आर एम एन से। अब देखिए पहली वाली कंडीशन हम लोग डालेंगे तो उससे हमारे पास ए एन एम जो है वो बहुत ही ज़्यादा है, बी सॉरी बी बहुत ही कम है B N M U nu से, तो इससे हमारे पास ये वाली बन जाएगा, राइट। अब उसमें देखिए ये वाली जो टर्म है वो वाली ज़ीरो के इक्वल हो जाएगी, वन प्लस ये वाली तो ओनली वन रह जाएगा, तो इससे हमारे पास आर एन एम और आर एम एन होगा वो एन अपॉन एन एम के इक्वल हो जाएगा। अब मैक्सवेल बोल्ट्जमान डिस्ट्रीब्यूशन लॉ के बेसिस पे हमारे पास N N upon N M जो होगा वो e raise power minus h nu upon K T के इक्वल होगा। इससे हमारे पास ये वाली जो इक्वेशन है वो इक्वल हो जाएगी e raise power minus h nu upon K T की। देखिए नॉर्मल सर्कमस्टांसेस की जब हम लोग बात करते हैं दैट मीन्स कि टेम्परेचर जो हमारा वो 300 केल्विन के लगभग हो और जो ऑप्टिकल वेवलेंथ हमारी वो 5000 एंगस्ट्रॉम के लगभग हो, तो उस टाइम पे e raise power h nu upon K T हमारा होगा वो टेन माइनस फोर्टीन के इक्वल होगा। दैट मीन्स एन एन जो है हमारा वो बहुत ही कम होगा एन एन से, दैट मीन्स ऊपर वाले जो लेवल है उसमें जो नंबर ऑफ एटम्स है वो बहुत ही कम होंगे नीचे वाले लेवल में नंबर ऑफ एटम्स है। That means R M N M जो है हमारा वो बहुत ही ज़्यादा कम होगा आर एम एन से।
राइट। तो देखिए that means इसमें जो होगा एब्जॉर्प्शन ज़्यादा होगा हमारा, एमिशन जो होगा हमारा वो कम होगा। That means यदि परावर्ती पे हम लोग इंसिडेंट कराते हैं तो अवशोषण की दर होगी हमारी वो बहुत ज़्यादा होती है उत्सर्जन की दर से। अब हम लोगों को इसलिए क्या चाहिए, उत्सर्जन की दर हमारी ज़्यादा होने के लिए हम लोगों को चाहिए कि एन एन जो है हमारा वो बहुत ज़्यादा हो एन एम से, तभी हमारा आर एन एम जो होगा वो बहुत ज़्यादा होगा आर एम एन से। इसलिए हम उस प्रोसेस को हम लोग बोलते हैं पॉपुलेशन इन्वर्जन, समष्टि प्रतिलोमन। उसके अंदर क्या होता है, हम लोग कुछ भी आ, बाहर से कुछ करने की करते हैं ऐसा जिससे क्या हो कि ऊपर वाला जो लेवल है उसमें हमारे नंबर ऑफ एटम्स जो हो वो बहुत ज़्यादा हो जाए नीचे वाले लेवल में नंबर ऑफ एटम्स से। इस प्रोसेस को हम लोग, इस सिचुएशन को हम लोग बोलते हैं पॉपुलेशन इन्वर्जन, समष्टि प्रतिलोमन। इससे हमारा क्या होगा कि स्टिमुलेटेड एमिशन है वो हमारा और ज़्यादा बढ़ जाएगा, राइट। अब देखिए वो वाला जो हमारा मैक्सिमम बोल्ट्जमैन का डिस्ट्रीब्यूशन होता है उससे हमारे पास आ जाता है log E N M N N upon N M equals to minus H nu upon K T के इक्वल। वहाँ पे H nu upon H nu हमारा क्या होता है, E N minus E M के इक्वल। तो देखिए ये वाले हमारे पास इससे फॉर्मूला आ जाएगा टी के लिए। अब देखिए इसके अंदर E N minus E M है हमारा, वो हमेशा ग्रेटर देन जीरो, क्योंकि एन वाला लेवल है वो ऊपर वाला लेवल है, इसलिए ये वाली हमारे पास वैल्यू हमेशा ग्रेटर देन जीरो होगी। हम लोगों को क्या चाहिए, एन एन जो हो वो ज़्यादा हो एन एम से, that means ये वाली वैल्यू ज़्यादा हो इससे। तो देखिए ये वाला भी पॉजिटिव हो जाएगा इससे टर्म, ये वाला भी पॉजिटिव हो जाएगा, that means temperature जो है हमारा वो नेगेटिव हो जाएगा। That means population inversion में क्या होगा, हमारा टेम्परेचर नेगेटिव होगा। नेगेटिव टेम्परेचर स्टेट को हम लोग बोलते हैं पॉपुलेशन इन्वर्जन, समष्टि प्रतिलोमन। लेकिन देखिए पॉपुलेशन इन्वर्जन हम लोग और दूसरे तरीके से भी कर सकते हैं। उसमें हम लोग क्या करेंगे, जो भी हमारा एक्टिव मीडियम है, वो मीडियम जिसके अंदर हम लोग जो कि पॉपुलेशन इन्वर्जन देता है उसको हम लोग एक्टिव मीडियम बोलते हैं। तो जो भी हमारा एक्टिव मीडियम है उसके अंदर जो मीडियम है उसको हम लोग कोई दूसरी तरीके से एनर्जी देकर उसको एक्साइटेड कर, एक्साइट कराएँगे, तो उससे क्या होगा, हमारा पॉपुलेशन इन्वर्जन हो जाएगा। तो उस प्रोसेस को हम लोग बोलते हैं पंपिंग, that means पंपन। देखिए ये बहुत तरीके से हो सकते हैं पंपन, उसमें से पांच मेथड्स हमारे वो होते हैं, ऑप्टिकल पंपिंग, प्रकाशीय कंपन, इलेक्ट्रॉन इम्पैक्ट, इलेक्ट्रॉन टक्कर, इलास्टिक एटम, एटम कोलिजन, अप्रत्यास्थ टक्कर, परमाणु परमाणु टक्कर, केमिकल पंपिंग, रासायनिक पंपिंग, गैस डायनेमिक पंपिंग, गैस गतिकी पंपन। इस ये कुछ प्रोसेसेस है पंपिंग की, पंपन की, जिसके थ्रू भी हम लोग पॉपुलेशन इन्वर्जन करा सकते हैं। तो देखिए सबसे ज़्यादा हम लोग नॉर्मली यूज़ करते हैं ऑप्टिकल पंपिंग को, that means प्रकाशीय पंपन को। तो मैं आपको प्रकाशीय पंपन की जो प्रोसेस होती है वही समझाती हूँ। तो देखिए उसके अंदर हम लोगों ने माना तीन स्टेट्स है आपकी, E naught, E one, E two. E naught है हमारी मूल अवस्था, that means ground state, E one होगी हमारी मितस्थायी अवस्था, that means metastable state, E two हमारी होगी उत्तेजित अवस्था, that means excited state. Metastable state मैंने पहले आप लोगों को बताया था, वो वो स्टेट होती है जिसके अंदर रहने की जो एटम है, उसकी जो लाइफ टाइम होता है एटम का, उसके अंदर वो ten power minus eight second से ज़्यादा होता है। एक्साइटेड स्टेट में हमारा टाइम लाइफ टाइम क्या होता है? जीवन काल इसका ten power minus eight second होता है नॉर्मली इसके अंदर इसका जीवन काल होता है ten power minus eight second से ज़्यादा होता है। That means ज़्यादा देर तक एटम है वो इसके अंदर रह सकता है। तो देखिए, इसके अंदर हमारे जो ट्रांजिशन पॉसिबल होते हैं वो ई नॉट से ई टू that means मूल अवस्था से वो एक्साइटेड स्टेट में जाएगा। फिर एक्साइटेड स्टेट से मेटास्टेबल स्टेट में एक और ट्रांजिशन पॉसिबल होता है हम लोगों का। ये दो ट्रांजिशन हमारे पॉसिबल होते हैं। तो देखिए, हम लोग क्या करेंगे? ई नॉट से ई टू में एटम कब जाएगा? जब उसको किसी दूसरे तरीके से हम लोग एनर्जी देंगे। तो हम लोग इस पूरे डायग्राम को तो मैं ये वाला प्रोसेस समझाने का ट्राई करूँगी आप लोगों को ऑप्टिकल पंपिंग का। तो देखिए, इसमें हमारा ई नॉट है, हमारा ये ई वन लेवल और एक ई टू लेवल है। ई नॉट तो हमारी होती है मूल अवस्था। नॉर्मली जो एटम्स है वो इस अवस्था में पाए जाएँगे। ई वन होगी मेटास्टेबल स्टेट और ई टू हमारी होगी एक्साइटेड स्टेट। अब हम लोगों ने क्या किया, बाहर से कोई फोटोन्स है उनको रेडिएट डाला, इस पर इंसिडेंट करवाया, तो क्या हो गया हमारे यह जो एटम्स है ग्राउंड स्टेट में वो एनर्जी अब्जॉर्ब करके फोटोन्स की, जो कि फोटोन्स की एनर्जी किसकी इक्वल होगी, E two minus E naught की इक्वल होगी, उस एनर्जी को अब्जॉर्ब करके ये ई टू स्टेट में चले जाएँगे, एच न्यू, राइट। यहाँ पर जाने के बाद में क्या करेंगे वो आइटम्स यहाँ पर रहने के बाद में वो क्या करेंगे, यहाँ पर नीचे आने की जगह यहाँ मेटास्टेबल स्टेट में आएँगे और ये वाला जो ट्रांजिशन होगा वो होता है हमारा नॉन रेडिएटिव ट्रांजिशन, मतलब एक विकिरणात्मक संक्रमण होगा। तो ये तो देखिए इस स्टेट में आएँगे, फिर यहाँ से पर एटम्स रहने के बाद में इसमें क्या करेंगे हम लोग, किसी फोटोन से हम लोगों ने इसको इंटरेक्ट कराया। जब एटम्स यहाँ पर है मेटास्टेबल स्टेट में, तब फोटोन यहाँ पर आया हमारा, तो उससे क्या होगा, वो जो फोटोन्स है वो प्रेरित करेंगे उस एटम को दूसरा फोटोन निकालने के लिए, और उस प्रोसेस में वो जो एटम होगा वो आपका ग्राउंड स्टेट के अंदर आ जाएगा। यही हमारी उद्दीप्त उत्सर्जन वाली प्रोसेस होती है। उद्दीप्त उत्सर्जन होगा हमारा, इससे ये वाला जो एच न्यू वाला फोटोन था उतना ही एच न्यू फोटोन के हम लोगों को और भी फोटोन्स होंगे, और ये सारे के सारे हमारे क्या होते हैं, कला संबंध होते हैं, कोहेरेंट होते हैं, सेम फेज के अंदर होते हैं, पोलराइज्ड सेम डायरेक्शन में होते हैं, तो ऐसे वाले आपको फोटोन्स मिलेंगे। तो देखिए इससे हमारे पास क्या हुआ, वही आपको जो प्रोसेस चाहिए थी सेम फोटोन्स पाने की, वो वाली प्रोसेस होती है। तो इस वाली जो प्रोसेस है हमारी ऑप्टिकल पंपिंग की, उसको हम लोग बोलते हैं थ्री लेवल LASER. मतलब ये वाला जो प्रोसेस जो यूज़ करते हैं, तीन लेवल जो यूज़ करते हैं, वो ऐसे वाले LASER को हम लोग बोलते हैं थ्री लेवल LASER, तीन स्तरीय LASER. अब हम लोग देखते हैं फॉर्मेशन और shaping of laser, that means laser पुंज का निर्माण कैसे करा जाता है। तो उसके लिए देखिए हम लोग नॉर्मली ये एक ऑप्टिकल कैविटी उसका यूज़ करते हैं, प्रकाशीय गुही का। उसमें हम लोग क्या करते हैं, ये एटम्स है हमारे, वो ग्राउंड स्टेट के अंदर है, उसके दोनों साइड में एक ट्यूब की या रॉड के अंदर है ये, उसके दोनों साइड में हम लोगों ने मिरर लगाया हुआ। इधर वाला जो मिरर है हमारा वो परफेक्टली रिफ्लेक्टिव है, that means पूर्णतः परावर्ती है, और ये उधर वाला जो मिरर है हमारा, वो 90 परसेंट रिफ्लेक्टिव है मतलब पर, पर, परावर्तन गुणांक इसका 90 परसेंट है। 90 परसेंट को तो ये परावर्तित करके दस परसेंट को हम लोगों को इधर की साइड जाने देगा। इससे क्या होगा, इस ऑप्टिकल कैविटी से हम लोगों का एनर्जी डेंसिटी है इसके अंदर वो आपकी इंक्रीज हो जाएगी। इससे स्टिमुलेटेड एमिशन की जो आपकी प्रायिकता होगी वो हमारी ज़्यादा हो जाएगी in comparison to spontaneous emission की। That means उद्दीप्त उत्सर्जन की प्रायिकता हमारी बढ़ जाएगी स्वतः उत्सर्जन से। अब देखिए इस वाली प्रोसेस में हम लोगों को क्या होता है, ये मल्टीपल टाइम में रिफ्लेक्शन होगा, राइट। इससे हमारा जो लाइट है हमारी वो एम्पलीफाई हो जाएगी, क्योंकि इधर से इधर जाएगा, इधर से इधर जाएगा, तो जितने भी इसके अंदर के एटम्स है सबको वो एक्साइट करेगा और फिर वापस से नीचे डाउन ग्राउंड स्टेट में लाएगा। तो इससे ये बहुत सारे आपको मिलेंगे फोटोज। तो उसके लिए देखिए इस प्रोसेस को हम लोग में क्या होता है, सबसे पहले आप लोगों ने ये पूरा सिस्टम लिया हुआ है, इसके अंदर कोई एक सारे के सारे ग्राउंड स्टेट में अब आपको क्या करते हैं, कोई भी आउटसाइड एजेंट लेंगे, उससे हम लोग इसके अंदर के एटम्स उसको एक्साइट करेंगे। अब हम लोग क्या करेंगे, इसमें पंपन करेंगे, पंपिंग करेंगे रेडिएशन के थ्रू। इससे क्या होगा, ये जब ये एक्टिव मटेरियल है आपका उस पर गिरेगी तो एटम्स इसके अंदर के वो भी एक्साइट होंगे। एटम्स इसके अंदर के एक्साइट हुए हमारे इस सीट में देखिए, एटम्स एक्साइट होने के बाद में क्या होंगे, वो मेटास्टेबल स्टेट में चले जाएंगे नॉन रेडियो ट्रांजिशन के थ्रू। अब वो वहां पर रहेंगे और ऐसा क्या होगा, इस प्रोसेस, इस वाले स्टेप के अंदर ही क्या होता है हमारा पॉपुलेशन इन्वर्जन मतलब समष्टि प्रतिलोपन हो जाता है इस स्टेज के अंदर। अब उसके बाद में फोर्थ स्टेज होगी आपकी, उसमें क्या होगा कि जो आपके उत्तेजित ये वाले जो एक्साइटेड स्टेट में जो आपके एटम्स थे मेटास्टेबल स्टेट के अंदर, मेटास्टेबल स्टेट में चले गए थे। अब मेटास्टेबल स्टेट में आपके जो एटम्स हैं उनके ऊपर आप रेडिएशन जब गिराएंगे तो वो क्या करेंगे, उसमें फोटॉन्स को एमिट करके वो ग्राउंड स्टेट में आ जाएंगे वो एटम्स, राइट। That means अक्ष के अनुदिश जितने भी उत्तेजित फोटॉन्स होंगे वो दूसरे एक्साइटेड एटम से टकराएंगे और उन फोटॉन्स, वो जो एक्साइटेड एटम्स हैं उनसे वो फोटॉन्स एमिट करवाने के लिए उनको प्रेरित करेंगे और उससे जो आपको बीम मिलेगी वो पूरी की पूरी कौन सी होगी, कोहरेंट बीम होगी, राइट। कला संबद्ध आपको बीम मिलेगी इससे। अब फिर इससे इसके बाद में होती है हमारी फिफ्थ स्टेज। देखिए पिछले वाले स्टेज में भी अपना स्पॉन्टेनियस एमिशन जो था वो भी बहुत ज़्यादा होता था, लेकिन इस वाले स्टेज में क्या होगा कि ये अब जितने भी वो रेडिएशन थी वो सारे के सारे म्यूचुअली कोहेरेंट हो जाएगी, मतलब करा संबंध हो जाएगी और हम लोगों को क्या मिलेगा, स्टिमुलेटेड एमिशन ज़्यादा मिलेगा, बहुत ज़्यादा स्पॉन्टेनियस एमिशन मतलब उद्दीप्त उत्सर्जन हमें बहुत ज़्यादा मिलेगा। और ये वाली जो बीम्स है अब ये वाली यहाँ से बाहर आने लग जाएगी, तो आप लोगों को यहाँ से अब एक LASER बीम मिलेगी इस तरीके से। तो ये वाली प्रोसेस हमारी होती है लाइट एम्पलीफिकेशन, इस प्रोसेस को भी हम लोग बोलते हैं, क्योंकि ये क्या करेंगे, ये देखिए बार बार इससे टकराएगी और जितने भी एटम्स है इसके अंदर के उन सबको एक्साइट करके फिर ग्राउंड स्टेट में लाएंगी, तो ये आपकी बहुत सारी रेडिएशन निकलेगी, इनकी जो इंटेंसिटी होगी वो बहुत ज़्यादा होगी। इस वाली प्रोसेस को हम लोग बोलते हैं लाइट एम्पलीफिकेशन। और इसी तरीके से हम लोग LASER का फॉर्मेशन करते हैं, मतलब LASER की जो पुंज होती है उसको इसी तरीके से बनाया जाता है। यहाँ पे हमारा जो चैप्टर है, सॉरी ये वाला जो टॉपिक है Principles of Laser, वो कंप्लीट होता है। Thank you.